साड़ियों के व्यापारी को गूगल पे से भुकतान करना पड़ा भारी कोलकता की फर्म के संचालक ने लगाई 25,200 रुपे की चपक सदर कोतवाली थान अंतरकत मूदरी मौला इस्तित शिरी ट्रेडर्स के मालेक दिलिप कुमार ने सदर कोतवाली थाने पर अपने साथ हुई दोका धड़ी के मामले में एक रिपोर्ट दर्ज कराई है कोतवाली थाने के ASI विश्नु परशाद ने IPC की धारा 420 में दर्ज प्रकरण की जानकारी देते हुई बताया कि दिलिप कुमार की शिरी ट्रेडर्स के नाम से मुद्री भॉल्ले में साडियों की दुकान है उन्होंने RS गार्मेंट कोलकता फर्म के संचालक सुनील कुमार के नाम पर गूगल पे के मात्यम से साडियों का ओडर देने के पश्चाथ एक बार 2800 रुपे दूसरी बार 10,415 रुपे और तीसरी बार 12,000 रुपे कुल 25,200 रुपे ट्रांसफर किये लेकिन यह पैसा संबंदित फर्म को प्राप्त ना होकर बीच में किसी अन्ने को बुकतान हो गया जिसके बाद उन्हें अपने साथ हुई दोखादरी की जानकारी होने पर उन्हेंने पुलिस से फर्याद लगाई है आईपीसी के धाना 420 में दाजि प्रक्रण की जाच सम इंस्पेक्टर संजन कुमार द्वारा की जा रही है जी सार क्या मामला है और किसने मुकर्मा दजकर है यह दिलिव कुमार सनौप यह निवासी है आजे नगर जिनकी दुकान है श्री ट्रेडर से सेंटर मुंदरी मोहला कोतवाली में यह साधियों के व्यापारी है जिन्होंने ओडर किया था आर एस गार्मेंट कलकत्ता सुनील कुमार जी नाम करके हैं और गूगल पैसे इनको पैमेंट किया था इनके साथ में फॉर्टुन्टी विए उस संबंद में उन्होंने मुगतमंदज गराया है किस तरह किसे पैसों का है और तब तब दिया है इन्होंने अलग लग किस्तो में एग वर ठाट सु रूपे एक 終 प collector 596 रूपे एक बार लाण los ja 1530 रूपे कि इनके साद दोखा दभिए इननों ने कपडे जो है 6 है ख्रीटने के लिए इन्होंने ऑम अ मातने कुमार गुगल पेसे पैमेंट क्या था उसमें किसा अप्र इस गार्मेंट कलकत्ता वाले के खिलाब इन्होंने एफायरदस कर रही है क्या नाम है सुनील कुमार कलकत्ता विश्णोपरसाद एसाई पुलिसाना कोटवाली जिलाज में किन दारहों में हुआ है केवल 420 में हुआ है और दिवान जी है हमारे सज्जन कुमार जी उनके पास में तत्तिस है वह तत्तिस कर अपना विश्णोपरसाद एसेगी